नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है देख रहे हैं Jyotish Zara Hat Ke। नवंबर महीने का मासिक राशिफल सिंह, कन्या, तुला और वृश्चिक वालों के लिए कैसा बीतने वाला है, क्या मिलने वाला है, लेकर हाजिर हूं मैं। सूर्य और मंगल तुला राशि में रहेंगे शुरुआती समय पर। शुक्र वृश्चिक में प्रवेश किए हैं। बाकी ग्रहों की स्थिति जैसा कि आप लोग को पता है कि राहु केतु वृषभ वृश्चिक को घेर के रखे हैं पहले से ही। क्या राशियों में उथल पुथल मचवाएंगे ये लोग और क्या उपाय करें सिंह, कन्या, तुला और वृश्चिक वाले, ये पूरी जानकारी, पूरा वृत्तांत लेकर के हम आए हैं। तुला राशि में सूर्योदय होने जा रहा है एक नवंबर का। पंद्रह तक अभी सूर्य इसी में है और इसके बाद पंद्रह को, पंद्रह नवंबर को वृश्चिक में प्रवेश करेंगे तुला से। तब तक के लिए अब आपको हम बताते हैं कि शिक्षा, व्यापार आदि हर क्षेत्र आपके लिए क्या सौगात देगा। singh rashi, पढ़ाई के मामले में मैटर, चूंकि आपकी ही राशि का स्वामी नीच का है तो वृश्चिक राशि में जब तक प्रवेश नहीं करते हैं तब तक मन कम लगेगा। बाहरी तत्वों का हस्तक्षेप बहुत रहेगा, काम में उलझे रहेंगे तो पढ़ाई प्रभावित होगी। नवंबर महीने में बीस नवंबर के बाद थोड़ा थोड़ा करके आप शिक्षा में आगे बढ़ेंगे। singh rashi नवंबर 2021 व्यापार की बात करें तो बिजनेस फिर भी ठीक चलेगा, यहां समस्या नहीं है। कदम बढ़ाएंगे आप, उन कदम को लेकर के आगे बढ़ते चले जाएंगे। लाभ के बड़े बड़े अवसर मिलेंगे, उन अवसरों में आप जूझ के आगे बढ़ते चले जाएंगे। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय singh rashi वालों के लिए ठीक है। प्राइवेट सेक्टर में अगर जॉब करते हैं तो शुरुआती समय पाँच नवंबर से सोलह नवंबर तक कष्ट वाला है, ये समय ठीक नहीं है। सोलह नवंबर के बाद परिस्थितियां बहुत अच्छी रहेंगी, लाभ जरूर होगा, हर प्रकार की शुभता आपको मिलेगी। प्राइवेट सेक्टर में जॉब करने वालों को दूसरों पर भरोसा कम करना होगा। सरकारी क्षेत्र नवंबर 2021 singh rashi प्रमोशन है, पाँच से छः तक, सात तक, तीन दिन में कुछ गुड न्यूज़ मिलेगा। इसके बाद थोड़ा सा प्लस माइनस होगा, लेन देन में ध्यान दीजिए। बाईस के बाद समय फिर से अनुकूल रहेगा। मैरिड लाइफ उठापटक ज़्यादा है। शनिदेव आपके सप्तम से द्वादश बृहस्पति की स्थिति साथ में, ये ठीक नहीं है, ध्यान दीजिएगा। पति पत्नी के बीच बाहरी तत्व जबरदस्त हस्तक्षेप करेंगे, स्पेशली सात आठ नवंबर तक, उसके बाद समय ठीक होगा।
लव लाइफ की स्थिति में सुधार है, परेशानियों से बाहर निकलेंगे। सात से लेकर बाईस के बीच में शादी की चर्चा हो सकती है। मानसिक मजबूती मिलेगी, स्थिति आपके हाथ में है। लव लाइफ ठीक है। स्वास्थ्य के मामले में कमर दर्द, आंख और किडनी की समस्या हो सकती है। क्या उपाय करना चाहिए? प्रयोग के तौर पर माँ दुर्गा को प्रणाम करते हुए मन को संयत रखिएगा। पूरे महीने क्या करना है वो हम अभी थोड़ी देर में बताएंगे। kanya rashi, आपकी राशि का स्वामी बुध बहुत अच्छी स्थिति में है, बिल्कुल चिंता मत करिएगा। एक एक करके स्थिति सुधारने के लिए आगे बढ़ाएगा। शुरुआती समय छः, नौ, अट्ठारह ये थोड़ा सा प्लस माइनस पढ़ाई के लिए। व्यापारिक दृष्टिकोण से समय अनुकूल रहेगा, मानसिक मजबूती रहेगी तो बिजनेस में सही डिसीजंस लेंगे आप। पार्टनरशिप के लिए 16, 22 और 26 तारीख कष्ट साध्य है अगर आप पार्टनरशिप में बिजनेस करते हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए अनुकूल रहेगा। सात, नौ, अट्ठारह और 26 तारीख प्रमोशन, आगे बढ़ाएंगे कदम, नई नौकरी की संभावना है। सरकारी क्षेत्र में माइनस स्थिति दिखाई देती है, खास तौर पर शुरुआती समय में एक नवंबर से लेके ग्यारह नवंबर तक ठीक स्थिति नहीं है। किसी न किसी तरह की जांच में उलझ सकते हैं। मैरिड लाइफ बहुत अच्छी है, यहाँ पर कोई चिंता की आवश्यकता नहीं है। आपकी राशि का स्वामी मजबूत है तो जो भी परिस्थिति आएगी आप पति पत्नी मिलकर जूझेंगे और जूझ कर आप उनका हल निकाल लेंगे। लव लाइफ की स्थिति में थोड़ा सा इम्बैलेंस होगा स्टार्टिंग में, बट जब सूर्य एक बार चेंज कर लेंगे, अपना घर वृश्चिक में आ जाएंगे तो सब कुछ बहुत सामान्य और सहज होगा। द्वितीयस्थ सूर्य नीच के होने के कारण थोड़ा सा वाणी पर आपको अंकुश लगाना होगा, स्पेशली रिलेशनशिप में। स्वास्थ्य के मामले में आंख, पेट और किडनी की समस्या जरूर होने वाली है सूर्य के कारण। पेट से तो बहुत परेशान रहेंगे, गैस खूब बनेगा, डाइजेशन को लेकर एकदम चिंता रहेगी। कई बार उल्टियां होंगी आपको पूरे महीने में। थोड़ा खान पान पर स्पेशली ध्यान दीजिएगा। तुला राशि, समय आपके लिए बहुत अच्छा है। नवंबर 2021 तुला वालों के लिए अनुकूल रहेगा। शुक्र मजबूती के साथ आगे कदम बढ़ा रहे हैं। शनि चतुर्थ चतुर्थ भाव में सुग्रही हैं। बृहस्पति अकारक हैं, लेकिन छेड़ेंगे जरूर कुछ न कुछ, तो ध्यान देना होगा। शिक्षा की बात करें तो समय बिल्कुल ठीक है, पढ़ाई अच्छी करेंगे आप, कोई दोस्त मददगार साबित होगा।
एक जगह बैठ करके बहुत अच्छे से शिक्षा आपकी चलेगी। व्यापारिक दृष्टिकोण से कष्ट मिलेगा, बिजनेस आपके लिए ठीक नहीं है, यहाँ पर परेशानियां अचानक से आ सकती हैं। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बहुत अच्छा है, हर प्रकार की मजबूती देगा, चिंताओं से मुक्ति मिलेगी। चिंताओं को लेकर के आपको बहुत उलझने की आवश्यकता नहीं है। सरकारी क्षेत्र में आप भारी पड़ सकते हैं, गवर्नमेंट सेक्टर को लेकर के सजग रहें। 5, 9, 22, 28 आपके विरुद्ध षड्यंत्र होगा। मैरिड लाइफ में सुधार हो रहा है, बच्चों का सुख मिलेगा, बाहर घूमने टहलने का कार्यक्रम बनेगा। दिनांक 9, दिनांक 18 तारीख थोड़ा सा विवाद से बचने की आवश्यकता है, तारीख नोट कर लीजिएगा। लव लाइफ में हर प्रकार की शुभता है, रिश्ता मजबूत रहेगा, मधुरता के साथ कदम बढ़ाएंगे और कुछ अच्छा अचीव करेंगे। स्वास्थ्य के मामले में पेट दर्द, कमर दर्द, आंखों की समस्या हो सकती है। प्रयोग क्या करना चाहिए बताऊंगा मैं, ध्यान दीजिएगा। वृश्चिक राशि, मंगल ठीक स्थिति में है, चिंता मत करिए, चाहे सूर्य के साथ हैं या फिर अपने घर के आएंगे। आप, आपकी तूती बोलनी है, आपका डंका बजेगा, पढ़ाई बहुत अच्छी करेंगे। पूरे माह शिक्षा में आपकी खूब सुधार होगा, किसी तरह की चिंता की आवश्यकता ही नहीं है। हर तरह से मन लगेगा शिक्षा में। व्यापार आपके लिए कष्ट साध्य है, बिजनेस में परेशानियां बढ़ सकती हैं, व्यापारिक नुकसान जबरदस्त होने वाला है। सुधार लाएंगे आप तो सब कुछ ठीक रहेगा। बिजनेस में मजबूती अपने आप को ध्यान से देखनी है। प्राइवेट सेक्टर आपके लिए बेहतरीन है, प्राइवेट सेक्टर में शुभता जरूर मिलेगी, चिंताओं से बाहर निकलेंगे, हर प्रकार का लाभ होगा, मुश्किलों का दौर खत्म होगा। सरकारी क्षेत्र में वाहन का सुख मिल रहा है। 5, 9, 18 और 29 तारीख। प्रमोशन की स्थिति भी बन सकती है। सरकारी क्षेत्र में लाभ के अवसर बनेंगे, कोई दोस्त मददगार भी साबित होगा। नवंबर आपके लिए बहुत अच्छा जाने वाला है, प्रमोशन तो कंफर्म मानिए। दिवाली की खुशखबरी मिल जाएगी। लव लाइफ और मैरिड लाइफ, मैरिड लाइफ में थोड़ा बहुत उठापटक होगा। मंगल की स्थिति चूंकि वृश्चिक में आएगी तो सप्तम को देखेंगे, गुस्से पर काबू रखिएगा। पत्नी को या पति को, अगर आपकी राशि वृश्चिक है और आप पुरुष हैं तो अपनी पत्नी को थोड़ा बर्दाश्त करिएगा। अगर आप स्त्री हैं और आपकी राशि वृश्चिक है तो थोड़ा सा पति को बर्दाश्त करिएगा, मामला सेट हो जाएगा, बाकी चिंता की आवश्यकता नहीं है। लव लाइफ में कुछ उलझन थी लेकिन सुधर जाएगी। शुक्र मददगार साबित होगा, बिल्कुल परेशान मत होइएगा, हर प्रकार की शुभता मिलेगी। नए प्रपोजल की संभावना, अगर आप सिंगल हैं तो नए प्रपोजल की संभावना दिनांक 16 से 22 के बीच में संभव है। प्रयोग क्या करना है सिंह कन्या तुला वृश्चिक वालों को? गुड़ और काले तिल आम की लकड़ी पर सुबह स्नान के बाद धुआं करिए। गुड़ और काले तिल आग में डालिए। आम की लकड़ी थोड़ा सा लेकर चार छः टुकड़ा और एक चुटकी उसमें डाल दीजिएगा, जिसे अगियार कहते हैं हमारे अवध में। गुड़ और काले तिल का अगियार करना है पूरा नवंबर महीना, बस। नो नॉनवेज नो पत्थर, सिंपल, बाकी कोई चिंता नहीं। अंडा भी नॉनवेज में आता है, लॉजिक मत दीजिए कि फार्म का अंडा है। आपको सात्विक रहना ही है अगर हमारे ज्योतिष का कुछ लाभ आपको लेना है। बहुत शुक्रिया, अनुमति चाहेंगे, ख्याल रखिए अपना। अगले अंक में बताएंगे हम कि धनु से मीन वालों के लिए कैसा बीतेगा नवंबर 2021। हमें आज के लिए अनुमति दीजिएगा, अपना ख्याल रखें। APPOINTMENT के लिए हमारे तीन नंबर आपके स्क्रीन पर फ्लैश होते रहते हैं, किसी पर भी कॉल कर सकते हैं, कभी भी करें। इन केस कॉल ना उठे तो व्हाट्सअप always welcome. Thank you, नमस्कार, श्री राधे।